आज इस टॉपिक पर हम बात करेंगे वह टॉपिक है मोटिवेशन और मोटिवेशन एक ऐसा सब्जेक्ट है यह हमें पढ़ाया जाता है एंबिये के स्टुड़न्स को और मोटिवेशन के अवाले से बहुत सारी थियूरी जिसको हम दिसकूस करेंगे लेकिन मैं आपको आज एक मिसाल पेश करूँगा एक ऐसे शक्स की जो के एक बहुत बड़ी मिसाल है मोटिवेशन की हमारे लिए यूथ के लिए न्यू बिजनसमेन के लिए लोकल इंट्रिपर्णर के लिए जो क्या आगे बढ़ना चाहता है कि कि सबस्olie हैं लिए ये किसी इंट का दो रहुतार आपके बाथ बहुत जरूरा के लिए, सबसे पहले आपको आपकोस दार करहाएं औरining को सबस्टेर्शतिएं के लिए यह औरिवाथ vaccines thing और इंटेंशार के लिए और शर्एकर आपके झाएं आपकरST बाहिए होना when he was 68 years of age he participated in a you know motorbike race in u.s उसके एक खवाइश थी शुरू से जब वो छोटा था न्यूजिलेंड में वो रहता था उसके हमेशा थे खवाइश थी कि वो यूएस जाए और वहाँ पे एक रेस होती थी motorbike की तो उसके पास कोई बहुत ही परानी bike थी 45 यर्स ओल्ल पराना इंजन था उस bike का उसके उसको एक डारेशन मिला हुआ था कि मुझे पार्टिसिपेट करना है इस रेस के अंदर और मुझे जाना है पार्टिसिपेट करना है और वो मुझे अचीव करनी है तो उसके पास एक डारेशन था कि मुझे उस रेस में सालेना है उसके बाद उसके पास एक इंटेंसिटी शिद्दत सी उसके पास उसके पास शिद्दत से उसके काम कर रहा था ठीक है कि मुझे वहाँ जाना है यूएश के अंदर और उसके पास परसिस्टेंसी भी थी वह किस तरह है कि जब मैंने आपको बताया कि यू आप एच और उसके बाद 78 साल गुमर में उसके वफात हुई न्यूजिलेंड में रहता था तो उसके सबसे पहले बैंक से लोन लिया बैंक वाले इसको लोन नहीं दे रहे थे और जब इसको लोन मिल भी गया जब जाने लगा तो उसके बाद पता चला डाइगनोस हुआ कि इसको हर्ट की तकलीफ है ठीके मतलब मैं आपको परसिस्टे अधिक में वो जा रहा था है वो भी इनसेक्यूर थी ठीके बाइक बाइक थी जब वो बाइक यूस के ले लेकर जा रहा था न्यूजिलेंड से बाइक शिप पर जब आफलोड हुआ वहां पर काफी बाइक उसकी डेमेज हो चुकिए और बाइक बहुत पुरानी थी और ज पर जाती है वह सर्टिफिकेट भी उसको बहुत बड़ी मुश्किल से मिला कर वहां पर उसका कोई एक दोस्त बन गया था तो उससे उसने जो है उससे रिक्वेस की के मुझे सर्टिफिकेशन दी जाए प्रिटनेश की बाइक वो में जो है इसमें रेस में इसा लेना चाहत उसने वह रियस जीत ली मुटिवेशन एक ऐसी चीज़ है जो के अल्ला की तरफ से होती है और दोस्ता यह है कि जब बंदा अपना स्वाट एनलिसिस करता है तो आपके मौाशरे में आपके इर्द गिर्दे से दोस्त आपको मिलते हैं ऐसे लोग मिलते हैं जो आपको हमेश मन्रो की तरह वो रेस जीत जाएंगे वो कोई भी रेस हो जिन्दगी भी वो कोई CGPA मैंटेन करनी हो कोई अच्छी जोब हासल करनी हो कोई CSS का पेपर पास करना हो कोई जोब हासल करना हो अच्छा बिसनसमें बनना हो या कोई भी आपका एम हो उसको हासल करने के लिए तीन आपके पास होना ज़रूरी है इसकी में दूसरी मिसाला आपको पेश करूँ 92 का वर्लकप थाथ देखें हार रहे थे पाकसानी टीम लेकिन एक दम से जो है जो लीडर्शिप होती है बेसिकली अगर हम में किर्केट के बात करूं चलो इमरान खान की जो लीडर्शिप है किर्क जीत रहे हैं कि उनके पास एक डारेशन के भी आफ विन इस वोल्ल कप 2019 एक उनके पास डारेक्शन है उनके पास एक इंटेंसिटी है हर यह पेर्पिलियर अच्छा परफर्म कर रहा है देस इंक शिदत है ठीक है कि हम किसी और पर एघ्र सा थे करेंगे रहे को दूसरा बर चीजों की आपको परवाह नहीं करने हैं तो यह चीजें हैं मोटिवेशन के हवाले से दोस्तों और इंशाला तला नेक्स्ट जब मैं वीडियो बनाऊंगा मैं कुछ और टॉपिक्स लियाऊंगा ओभी के हवाले से थैंकियू सो मज़ को वाचेने